एक वेलकम बैक तो चानल डिस समीर एन यह वाचिंग एमिस्की व्लोग तो गाई आज हम लोग है मुम्रा में और हम लोग है आसिफ भाई के साथ आपने आसिफ भाई को हमारे पिछले वीडियो में देखा होगा पिछले सीजन में लॉक्डाउन से पहले है ना आसिफ भाई ह हम लोग जाने हैं आसिब भाई से असलाव आलेकों आसिब भाई थोड़ा सा लाउडली बोलना पड़ेगा ठीक है और कैसा जा रहा है जो पिछले बार हम लोग आये थे तभी आपका इतना कुछ जादा मतलब सेट अप इंप्रूब्मेंट नहीं था अभी मैं आया हूँ तो तो कैसा जा रहा है जो जर्नी कैसी जा रही है अच्छे जा रही है कितना साल होगे अपने चालू किए तो कभी साड़े तीन साल हो गया माशाओग्ला है अच्छा आपने ट्रेडिंग भी पूरा साल कर रहे है कि सिफ सीजन के लिए यह बक्रा भी हम लुग सेल वर्ड यू इसके चौड़ाइ जो होती है वो शाड़े पांच आपने इसको मेजर किया हुआ गया अच्छा इसका वेट अगेरा भी आपने किया है गया कितना वेट इसका कितने दाथ पर यह शे दाथ पर क्या हम लोग वीडियो में दिखा नहीं सकते क्योंकि पिछले बार हम लोग आया थे तभी कुछ अलग से सीन थे से यूटूब के अभी बहुत सारी गाइडलाइन्स आ गई है तो उसके चलते हम लोग यह सब नहीं दिखा सकते लेकिन अगर क कॉल करता है और अगर वो बोलता है कि वीडियो में को प्लीज शेयर कर दीजिए जो आप इसको हाइड वेट दाथ जो भी है वाप उनको परस्नली भाए 38-39 के हाइड है अगर को परस्नल में भी वीडियो मांगता तो आप उनको शेयर कर देना है ना यह बकर आपने बास आपका फुल टाइम यही काम है कि आप दुसरा भी कुछ काम करते हो अभी भी आपके पास कुछ आट नौ बकरे थे तो बेज दिया अपने तो अपना काम इकदम फ्लो में आ गया है लोग जानने लगे सही है माशाला और यह इनका सेट अप है छोटा मोटा इनको और कामिय मैं भी दे तरक्की दे तो और बड़ा सेट आप इन्शालला आपके देखना चाहो तो आपके देखना जैसे कि मैं यहां पर आया और मैंने देखा तो माशाला अपने आपी मूझ से माशालला निकलता है ऐसी कॉलिटी है तो आप आओ और यहां विजिट करो और अगर कोई पसंद आती है नायाब चीज है तो रेट वगेर अगर आपको बेचना होगा तो यह बेचेंगे नहीं बेचेंगे तो यह बकर आपने को देना है इसका प्राइस हम लोग बताएंगे वीडियो में कि कॉल पर बताएंगे ओके कॉल या वाट्सप पर बता दोगे लोग बताते हैं लेकिन उस पर भी कमेंट आते हैं तो पता नहीं क्यूंद आते हैं तो पता नहीं क्यों पर बहुत अच्छा है मैं आपके क्लोज लूक दे रहेता हूँ बहुत ही मतला इक्दम मस्ठी खुर बक्रा है इसलिए इसको ऐसा पकड़ा पकड़ना पड़ा है अदर्वाइस यहां पे बच्चे भी है बहुत से लोग है जिनको यह प्रोबलम पौचा सकता है तक्लीफ पॉचा सकता है इसलिए इसको ऐसा पकड़ा गिया यह भी बोलना पड़ता है भाई ऐसे क्यों पखड़े वह अभी यूटूब में सब चल गया मालूं तो यह बकरा थोड़ा से एग्रिसिव है किसी को दुखसान ना पहुचा दे इस वजे से इसको पखड़ा गया है बकरी की कॉलिटी बहुत अच्छी आपने इसके बाल अग क्योंकि यह साइट के बाल अलगी रहते ना मेवाती में तो यह बाद जब बढ़ेंगे तो और अच्छे हो जाएंगे माशालला तो यह बकरा है मेवाती में जोकी इनको देना है रेट यह फोन के ओपर बता देंगे या वाट्साप आप लोग इंसे कीजिए नंबर में स्क अधर में गाल करेंगे तो आप पिक अप कर लेंगे अम्रुत नकर शरीफा रूड के पास आके आप इनको कॉल करेंगे ना तो यह आपको पिक अप कर लेंगे वहां से कोई जादा हाड एंफास हो नहीं है एड्रस एकदम इजी अटरस है ठीक है तो सलीम असिभ बढ़ यह अभी ज्यादा हो गया है ना बहुत ज्यादा एक्रिसिव है मतलब एक्रिसिव मतलब बोले तो मस्ति खोर बागम दोड़ी यह वो उचलकुत करने वाला बकरा है तो माशालला बहुत अच्छी कॉलिटी में अगर कोई इसको पल्टी पे रखे अभी छे दात पर अगर अगले साल तक तक तो अराम से 120-130 तक तो यह जाना ही चाहिए इंशालला तो जैसा भी जिसको भी जिस किसी चीज में इंट्रस्ट हो रखना हो यह कुर्बानी के लिए चाहिए हो तो आप लोग इसको इनसे कांटक कर सकते हैं ठीक है और ब्रीडिंग के लिए भी बहुत अच्छा बकराई है तो गैस मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में जब तक के लिए गुड़ बाई टेक कैर अला आपिस